तो हमने दो तल जाने, अचेतन और चेतन। लेकिन तंत्र और योग में एक तीसरा तल भी बताया जाता है, जिसे कहते हैं अतिचेतन, महाचेतन, जिसे हम कहेंगे सुपर कॉन्शियस। ये जो अतिचेतन है ये सरलता से उपलब्ध नहीं है, ये किसी बिरले को ही उपलब्ध होता है। क्या है यह अतिचेतन? जब तुम्हारा समस्त अचेतन चेतन हो जाए तो उसे अति अतिचेतन कहते हैं। समस्त अचेतन चेतन हो जाए तो उसे अतिचेतन अतिचेतन कहते हैं। अब कुछ भी ऐसा नहीं है जो तुम्हें ज्ञात नहीं है, अब तुम्हें सब ज्ञात है, तुम समग्र हो तो तुम अतिचेतन हो। तंत्र और योग में इसकी व्याख्या की गई है कि कैसे अतिचेतन अवस्था को उपलब्ध हुआ जाए। वही जो अवस्था है वह समाधि है। लेकिन तुम भयभीत हो, तुम भयभीत हो इसलिए तुम प्रेम में नहीं जा सकते, क्योंकि प्रेम अचेतन हो जाना है। तुम अचेतन होने से डरते हो, तुम अपने अहंकार को छोड़ने से डरते हो, तुम उस अचेतन में जाने से डरते हो, तो तुम प्रेम नहीं कर पाते। प्रेम में तुम्हारा प्रवेश नहीं है क्योंकि तुम अचेतन से भयभीत हो, न जाने क्या है जो उघड़कर सामने आए, क्योंकि अचेतन में तुम सत्य हो जाओगे। प्रेम में प्रवेश जब तुम्हारा होगा तो तुम सत्य हो जाओगे। तुम ऐसे ही हो जाओगे जैसे गहरी नींद में है। अब जो बात है तुम वैसी की वैसी परोसोगे, वैसी की वैसी कहोगे। तो तुम्हें डर लगता है, ये एक प्रकार का नशा लगता है कि यदि ऐसा कुछ हो गया तो हम क्या बोलेंगे, क्या कहेंगे, हमें खुद को होश नहीं। और यदि तुम्हें प्रार्थना की ऊंचाई को छूना है तो तुम्हें बुद्ध और मीरा की तरह, महावीर और रैदास की तरह अतिचेतन हो जाना पड़ेगा। समग्र अचेतन को चेतन करना होगा, तभी प्रार्थना संभव है। तो मैं तुमसे कह रहा हूं कि बीच का जो केंद्र है चेतन, यही अहंकार का केंद्र है। अचेतन में कोई अहंकार नहीं है, अतिचेतन में भी कोई अहंकार नहीं है।
अचेतन में तुम समग्र हो, अति अतिचेतन में भी तुम समग्र हो। ये अहंकार, ये जो चेतन है, यही बाधा उत्पन्न करता है। यदि तुम प्रेम में प्रवेश करना चाहते हो तो तुम्हें उस अचेतन अवस्था को स्वीकार करना होगा। और यदि तुम प्रार्थना में प्रवेश करना चाहते हो तो तुम्हें समग्र चेतन हो जाना पड़ेगा। तुम्हारे अचेतन को भी चेतन हो जाना पड़ेगा, अतिचेतन हो जाना पड़ेगा।